नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है मिस्टीरियस वर्ड आज का वीडियो सिविलाइजेशन पर आधारित है सिविलाइजेशन का मतलब होता है सभ्यता जिसका अर्थ है एक ऐसा सामाजिक जीवन जो अपनी अत्याधुनिक विक्सित संस्कृती और जीवन शैली से परिपूर्ण हो स्टोन एज यानी पाशान युग के बाद ऐसी ही कुछ सभ्यताओं का सफर शुरू होता है मिसोपोटेमिया, इजिप्ट, हररप्पा, महोजेदरो और चीन की सभ्यता सबसे पुराणी सभ्यताए थी आज हम जानेगे मेसोपोटामिया के बारे में जो इन सभी में सबसे पुराणी सभ्यता मानी जाती है आज का इरान सीरिया और तर्की मेसोपोटामिया के स्थान को दर्शाता है नियोलिटिक पिरियड जो स्टोन एज का आखरी पड़ाव माना जाता है वही से इस महान सभेता की शुरुवात होती है पुरातत्व की माने तो आप इसे 5000 BC से इस सभेता की शुरुवात मान सकते हैं मेसोपोटामिया नाम इसके स्थान को हूभूदर्शाता है मेसो का मतलब है मध्य और पोटामौस का मतलब है नदी क्योंकि ये सभेता यूफरेट्स और टाइगरिस ये दो नदियों के बिच पनपी थी इसलिए इसका नामकरण कुछ इस प्रकार हुआ था मेसोपोटामिया अपनी कई विशेशताओं से परिपूर्ण था यहां के लोगों को मैथमेटिक्स, एस्ट्रोलोजी, एग्रिकल्चर, रैटिंग स्किल्स एंड लैंग्वर्ज का पुरा ज्यान था जानते हैं ऐसी ही कुछ विशेशताओं के बारे में बड़े नगरों का निर्मान लगभग तीन हजार बीसी में मेसोपोटामिया कई नगरों से भरा हुआ था हर नगर में अपना इंडिपेंडेंट राजा और भगवान हुआ करता था आए दिन इन नगरों में युद्ध हुआ करते थे जिनके चलते सामाजिक स्थिर्ताना के बराबर थी किसी केंद्रिय शक्ती का इन नगरों पर कंट्रोल नहीं था इसी वजह से इन नगरों में युद्ध हुआ करते थे यही युद्ध आगे चलकर इस महान सभ्यता के पतन का कारण बने भाशाय और लिखाई कौशल मेसोपोटामिया में सुमेरियन, अक्कादिया, सेमेटिक, सुबाटुवान, जागरोस इत्यादी भाशाय बोली जाती थी इन सभी में सुमेरियन सबसे अहम और प्रचलित भाशा थी जो प्रशास्की, धार्मिक, साहित्यक और वैध्यानिक उद्देशों को साज़ा करने के लिए उप्योग में लाई जाती थी लिखाई कौशल की बात करे तो मेसोपोटामिया में सिंपल स्टाइल के साथ साथ कर्सिव स्टाइल का भी उप्योग होता था मेसोपोटामिया के बैबलियन राज्य का सबसे प्रभावशाली शासक समराथ हम्मूराभी ने एक लिखित स्वरुप की कानून व्यवस्था बनाई थी जिसे उसने आठ फीट उची पत्थर की शिला में चुनवाया था ताकि आने जाने वाले सभी लोंगों में कानूनी व्यवस्था का खौफ बना रहे यहाँ ज्यादातर अपराधों की सजा मृत्य दंढ ही हुआ करती थी सामाजिक जीवन सामान्य रूप से मेसोपोटामिया का सामाजिक जीवन तीन वर्गों में विभाजित था प्रथम वर्ग, मध्यम वर्ग और निचला वर्ग प्रथम वर्ग में राजा और पुजारी थे राजा को भगवान का प्रतिनिधी माना जाता था उसका आदेश यानि इश्वरी आदेश यही सभी की धार्णा हुआ करती थी उजारियों का काम अपने धर्म का प्रचार करना था साथ साथ वे राजा के सलाहकार भी थे मध्यम वर्ग में व्यापारी, जमीनदार और दुकानदार आते थे और सबसे आखरी था निचला वर्ग जो दासों एवं गुलामों का था युद्ध में पकड़े गए दुश्मनों के सिपाहियों को गुलाम बनाया जाता था धार्मिक आस्था मेसोपोटामिया के लोग एक ईश्वरवादी नहीं थे वे कई देवी देवताओं में मानते थे देवताओं के मंदिरों को जिगुरत कहा जाता था जिगुरत का अर्थ होता है स्वर्ग की पहाड़ी इसे बनाने के लिए एक कृत्रिन पहाड़ी का निर्मान किया जाता और उसके उपर इंटो की मदद से तीन मनजिला विशाल भवन बनाया जाता जिसे जिगुरत कहते जिगुरत की उचाई 20 मीटर से अधिक हुआ करती थी विध्यान और गणित मेसोपोटामिया के लोगों को खगोल विध्यान का पूरा ज्यान था उन्हें तारों की स्थिती को पहचानना पूरी तरह से आता सुर्योदय सुर्यास्त का समय चंदर की स्थिती का ठीक ठीक ज्यान उनके खोजे हुए सबसे बड़े अविशकार थे साथ सेकंड मतलब एक मिनट, साथ मिनट मतलब एक घंटा और चौबीस घंटों को मिलाकर एक दिन इन्ही का हिसाब था तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले विडियो में आपके सुजाओ का इंतजार रहेगा धन्यवाद